तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ क्या YouTube Channel बनाने के लिए हमें किसी License की ज़रूरत पड़ती है क्या। कंप्लीट मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि किस तरह से हमें एक YouTube Channel create करना चाहिए और किन किन चीज़ों की हमें YouTube Channel create करने की ज़रूरत पड़ती है, कंप्लीट मैं आपको बताने वाला हूं। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक पॉइंट और बता देता हूं। अगर मैं आपको License की बात करूँ, License किस चीज़ में लिया जाता है, तो वो न्यूज़ कैटेगरी में। अगर आप किसी न्यूज़ कैटेगरी पर Channel बनाते हो, न्यूज़ चैनल्स, और उसमें अगर आप अपने न्यूज़पेपर या कोई मैगजीन अपनी बनवाना चाहते हो तो उसमें आपको एक License की ज़रूरत पड़ती है जिसका नाम है आर एन आई। ठीक है, ये क्या प्रोसेस का होने वाला है मैं आपको कंप्लीट इस वीडियो में बताने वाला हूँ। अगर आप न्यूज़ Channel पर वर्क करना चाहते हो तो मैं आपको उसके बारे में भी आपको कंप्लीट डिटेल में बताने वाला हूँ। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ। जब आप न्यूज़ के अंदर आते हो, न्यूज़ कैटेगरी के अंदर, तो उसके अंदर अगर जो हम मीडिया की बात करें, मीडिया तीन प्रकार के होते हैं। सबसे पहले इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, ठीक है, उसके बाद प्रिंट मीडिया और डिजिटल मीडिया। ये जो हमारा यूट्यूब वाला जो सेशन आता है ये डिजिटल मीडिया के अंदर आता है, क्योंकि हम एक कहीं ना कहीं एक मास कम्युनिकेशन, हम एक मास से कम्युनिकेट कर रहे हैं, हम मास को एक एजुकेट करने की कोशिश कर रहे हैं। तो मैं आपको तीनों के तीनों के बारे में बताने वाला हूँ। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ, जैसा इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, जितने भी आपने न्यूज़ चैनल्स देखे होंगे, बड़े बड़े न्यूज़ चैनल्स आज तक है, एबीपी न्यूज़ है, एनडीटीवी है, और भी और भी बड़े चैनल्स हैं, जैसा रिपब्लिक भारत है, इंडिया टीवी है, जितने भी सारे न्यूज़ चैनल्स होते हैं वो सारे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के अंदर आते हैं। मैं अगर आपसे कंटिन्यू बात वन टू वन कर रहा हूँ, ये भी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का पार्ट है, लेकिन इसको हम सोशल मीडिया का पार्ट, ये जो हमारी कैटेगरी आएगी ये सोशल मीडिया पार्ट के अंदर आएगी। जितने भी न्यूज़ Channel हैं सारे के सारे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में आते हैं। और अगर मैं यहाँ पर आपके सामने प्रिंट मीडिया की बात करूँ, जितनी भी मैगजीन्स होती हैं, न्यूज़पेपर्स होते हैं, वो सारे के सारे हमारे प्रिंट मीडिया के अंदर आते हैं। जब हम अगर हम न्यूज़ Channel क्रिएट करते हैं तो आपको वहाँ पर किसी License की ज़रूरत नहीं पड़ती। लेकिन अगर आप चाह रहे हो कि भाई मेरी अपनी खुद की मैगजीन छपे, मेरा खुद का न्यूज़पेपर बने, ठीक है, तो उसके लिए आपको आर एन आई से आपको एक License लेना पड़ेगा। जब वो आप License ले लोगे तभी आप अपना प्रिंट मीडिया में कदम बढ़ा सकते हो। अगर विदाउट आर एन आई number के आप अगर जो प्रिंट मीडिया में वर्क कर रहे हो तो भाई आपके पास कभी भी केस हो सकता है आपके ऊपर। अब मैं अगर जो बात करूँ सोशल मीडिया, जो कि इस वक्त ट्रेंडिंग में चल रहा है, हर कोई आज के टाइम में, मैं आपको बता दूं फिफ्टी से ज़्यादा परसेंट लोग सोशल मीडिया पर वर्क कर रहे हैं। जैसा इंस्टाग्राम हो गया, Facebook हो गया, Twitter हो गया, यूट्यूब हो गया, और भी बहुत सारे प्लेटफॉर्म हैं, जैसे टकाटक हो गया, मौज हो गया। These all are social media platforms. यहाँ पर जितने भी जो ये एक चीज़ बहुत बेनिफिट यहाँ पर हो रहा है लोगों का, क्योंकि कुछ टाइम पहले अगर मैं जियो के नेटवर्क के आने से पहले की बात करूँ, जो उससे पहले अगर की मैं अगर बात करूँ तो मतलब बहुत कम ऐसे लोग थे जिनके अंदर टैलेंट था लेकिन अपने टैलेंट को दिखा नहीं पा रहे थे। अगर वो किसी रियलिटी शो में जाते हैं अपने टैलेंट के लिए तो उनका नंबर नहीं आता है वहाँ पर, ठीक है। लेकिन ये अब धीरे धीरे जैसे जैसे फ्री नेट आया तो लोगों ने मोबाइल परचेज़ किए, मतलब मोबाइल भी कोई भी ले सकता है, मतलब क्योंकि उसमें किस कि अगर आप ईएमआई पे मोबाइल भी लेना चाह रहे हो तो आप इजीली से आप मोबाइल बाय कर लेते हो। उसका डाउन पेमेंट जितना भी फाइव टेन थाउजेंड का है तो मतलब फोर्टी फाइव परसेंट आपको डाउन पेमेंट देना पड़ेगा। उसके बाद आप आप अपनी इंस्टॉल भर सकते हो, अपना मोबाइल भी ले सकते हो। हर कोई भी कर रहा है भाई, मैंने भी किया था, ठीक है। और जब आप उसको मोबाइल ले लेते हो तो आप सबके सा, सारे के सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर वर्क करने लगते हो। अपना अपना जो आपका टैलेंट है वो आप अपना सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे डालने लगते हो और आपको रिस्पॉन्स भी मिलता है। तो ये मतलब एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म। यहाँ पर आप अपना टैलेंट दिखा करके अपने आप को फेमस कर सकते हैं, आप अर्निंग कर सकते हैं, आप आप लाखों रुपया कमा सकते हो अगर आप सोशल मीडिया पे कंटिन्यू वर्क कर रहे हो। बहुत लोगों के कमेंट्स आएंगे भाई कहीं नहीं बनता यार, वो सब सिर्फ दो चार वीडियो डालते हैं लेकिन एक्सपेक्ट करते हैं कि भाई हमें मिलियंस में व्यूज़ आ जाए। नहीं आएंगे जब तक आप कंसिस्टेंसी से वर्क नहीं करोगे किसी भी चीज़ में, चाहे कोई ऑफलाइन वर्क हो या ऑनलाइन वर्क हो, जब तक आप किसी भी वर्क में कंसिस्टेंसी से वर्क नहीं करोगे तो भाई सक्सेस नहीं मिल पाएगी। भाई जितने भी लोगों को आपने सक्सेसफुल होते हुए देखा होगा, आप उनका स्ट्रगल नहीं देखते कि वो कितना स्ट्रगल करते हैं, लेकिन आप सिर्फ उनको उनकी अर्निंग पर नज़र रखते हो कि भाई इतना कमा रहा है, इतना कमा रहा है, लेकिन उसके पीछे उन्होंने कितना काम किया है एक बार वो भी देख लिया करो दोस्तों। अब हम अपने टॉपिक पर आते हैं जिस पर हम बात कर रहे थे। जब आप यूट्यूब चैनल क्रिएट करोगे तो वहाँ पर आपको किसी License की ज़रूरत नहीं है, आपको सिर्फ एक जीमेल की ज़रूरत, ठीक है। जीमेल की ज़रूरत पड़ेगी आपको, अपना जीमेल क्रिएट करो अपने नंबर से, और एक नंबर की ज़रूरत पड़ेगी। जब आप नंबर की ज़रूरत कहाँ पड़ती है, जब आप अपने चैनल पे कस्टम थंबनेल लगाओगे ना, तब आपको एक वेरिफिकेशन के लिए एक नंबर की ज़रूरत पड़ेगी। सिर्फ आपको एक जीमेल और एक नंबर की ज़रूरत पड़ती है, नहीं तो आ, उसके अलावा आपको किसी थर्ड चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ती, कोई License टाइप की, ठीक है। वो तो मैंने, अगर आपने मेरी सीरीज़ वाली वीडियो नहीं देखी तो आई बटन में चले जाना, वहाँ पर आपको चैनल क्रिएट से लेकर के मोनेटाइजेशन तक मैंने आपको कंप्लीट बताया कि कैसे चैनल को क्रिएट किया जाता है। आई बटन में जाना, मेरी कंप्लीट सीरीज़ देखना, मैंने कितने अच्छे से उसके अंदर एक्सप्लेन किया है कि आप चैनल कैसे क्रिएट कर सकते हैं, कैसे थंबनेल लगा सकते हैं, कैसे टाइटल लिखें, डिस्क्रिप्शन कैसे लिखना चाहिए, टैग्स कहाँ से लें, किस तरह से लें, किस तरह से हमें टाइटल में मतलब को अट्रैक्टिव बनाना चाहिए। मैंने कंप्लीट बताया है उस सीरीज़ के अंदर, तो आप वहाँ पर जा कर के एक से लेकर के पंद्रह वीडियो वहाँ पर मेरी पूरी सीरीज़ पड़ी है, वो देखो, आपको समझ में आ जाएगा। तो बस हमारा मेन पॉइंट यही था कि हमें किसी License की ज़रूरत नहीं पड़ती अगर हम यूट्यूब पर वर्क करते हैं। बस ज़रूरत पड़ती है तो सिर्फ कंसिस्टेंसी की। अगर आप कंसिस्टेंसी से वर्क कर लेते हो यूट्यूब पर तो मैं कहता हूँ आपको ग्रो होने से कोई नहीं रोक सकता। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, आप समझ गए होंगे कि भाई License की ज़रूरत पड़ती है या नहीं, कहाँ कहाँ ज़रूरत पड़ती है उसकी। तो मैं दोस्तों आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी कि वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसको लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। Thank you.